हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। My name is Digvijay and welcome to Chetan Bharat Learning. तो आज हम फिर से आ गए हैं आपके पास अपनी साइंस & टेक की सीरीज कंटिन्यू करते हुए। जो हमारा सेकंड पार्ट है वो आप आज करेंगे, ठीक है। इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो एग्जाम के लिए आप, आपके लिए बहुत, अ, हेल्पफुल रहेंगी। तो let's begin with much ado, without much ado. So topics क्या क्या कवर करेंगे हम? हम कवर कर रहे हैं एक थर्टीन एडिशन हुई थी हमारी बाइनियल मिलिट्री एक्सरसाइज की, हम वो कवर करेंगे। उसके बाद Rajnath Singh जी ने अपना कंपेडियम रिलीज किया था, हम वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद यूएई का, यूएई का एक होप मिशन था, उसके बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद इरा-, Israel और अमेरिका अपने आपस में इन्होंने एक टाई अप किया है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। एयर डिफेंस मिसाइल्स बना रहे हैं ये, उसके बारे में हम जो डिस्कस करेंगे। सेकेंड है हम Indian Ballistic मिसाइल्स जो है हम वो डिस्कस करेंगे कि इंडिया कैसी मिसाइल्स बना रहा है, व्हाट आर बैलिस्टिक मिसाइल्स, ये हम डिस्कस करेंगे। फिर हम करेंगे Kerala में एक first human milk bank, अ, ब्रांच खुली है, हम उसके बारे में बात करेंगे। एक, अ, science & Tech solar system में जो है हमारे एक, अ, हाईवे की उसमें, अ, रिसर्च हुई, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बारे में हम India's first digital university जो हुई है अभी, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। So these are the topics that will be covering today in our class. So without much ado, let's begin our science & Tech class. Yes, so the 13th edition of the biennial military exercise Aero India 2021. So what's the name? Aero India 2021. आगे क्या है इसके, क्या है? A big step towards Atmanirbhar Bharat. आपको पता है मोदी जी, मोदी जी ने Atmarnirbhar Bharat पे बहुत फोकस किया था। सो दिस इज बेसिकली कि हम Atmarnirbhar Bharat की तरफ Aero India को हमने एक, उसका एक थीम दे दिया कि हम इसको Atmarnirbhar Bharat से रिलेट कर रहे हैं। लेट्स सी ये हुआ कहाँ पे है। ये हुआ येलाहंका एयरफोर्स, अ, बेस, ये है बेंगलुरु में, ठीक है, बेंगलुरु कर्नाटका। एंड कौन सी डेट से कौन सी डेट तक हुआ? ये हुआ है third Feb to fifth Feb 2021, ठीक है। तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो ये Atmarnirbhar Bharat से रिलेटेड है, ठीक है। इसका नाम Aero India 2021, a big step towards Atmanirbhar Bharat, ठीक है, ये है। सेकंड क्या है, हुआ कहाँ पे? येलाहंका एयरफोर्स बोर्स, एयरफोर्स बेस, तो यहाँ पे ये हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है इसमें। नेक्स्ट है the event was organised by defence ministry of India, ठीक है, डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया ने ऑर्गेनाइज किया था। नेक्स्ट क्या कह रहा है, DRDO, defence research and development organisation, इन्होंने भी किया था, ठीक है। ये सारे मतलब बीच में जो जो पार्टिसिपेंट्स हैं जिनके कारण या को होस्ट कह लो इनको, ठीक है, इन्होंने किया था। आगे गए Indian air force and department of space union, ठीक है, इंडियन एयरफोर्स ने किया था। फिर department of space union civil aviation ministry, तो इन लोगों ने मिलके या इन ऑर्गेनाइजेशन ने मिलके ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है। आगे क्या है, द थीम क्या है, इसका थीम क्या रहा है, देखिए, कंसीव इंडिजीनियस कोलैबोरेट, ठीक है, मतलब इंडिया में ही बनाओ, अगर नहीं बनता तो फिर कोलैबोरेट करके भी इंडिया में ही बनाओ। दैट इज मतलब अगर, अगर आपके पास कोई रिसोर्स नहीं है तो बाहर से मंगाओ उसको और कोलैबोरेट करो, बट बनाओ, ठीक है। सो कंसीव इंडिजिनियस बनना इंडिया में ही चाहिए।
ठीक है, इट वॉज, ठीक है, इसके बारे में और इंफॉर्मेशन देखते हैं, देखते हैं। It was world's first ever hybrid aero and defence exhibition, ठीक है, मतलब हाइब्रिड का मतलब है इसमें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अमेलगमेशन मतलब मिक्स करके इनको बनाया गया हाइब्रिड का, ठीक है, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उनको भी हमने इस बार इनकलकेट किया है, ठीक है। इसमें बोथ फिजिकली और वर्चुअल एलिमेंट्स दोनों, ठीक है, दोनों दिखाए गए हैं। इसमें फिजिकल एलिमेंट्स भी दिखाए गए हैं और वर्चुअल एलिमेंट्स भी, शायद फोरकास्टिंग जो इन्होंने करनी है या आगे ऐसे हम वर्चुअली इसको ऐसे करेंगे या, अ, जो U unmanned air vehicle, aerial vehicle होता है उसके बारे में, तो उस बारे में बताया गया। आगे क्या है, it was also Asia's largest defence and aerospace exhibition, ठीक है, एशियाज लार्जेस्ट था ये, ठीक है, कि एशिया में सबसे ज्यादा largest defence and aerospace exhibition, because काफी कंट्रीज ने इसमें, इसमें पार्ट लिया है और हम भी, अ, काफी हमने अपने इनपुट्स दिए हैं इस, अ, Aero India को ऑर्गेनाइज करने के लिए, तो ये it has eventually become Asia's largest defence and aerospace exhibition, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें क्या है, ठीक है, अराउंड 601 एग्जीबिटर्स, मतलब 601 एग्जीबिटर्स थे या 101, अ, लोगों ने इसमें शो किया या 101 कैलो के, अ, पर वो थे, अ, जो इन्होंने शो किए हैं हमें, ठीक है। जैसे, अ, फॉर एग्जांपल हम 101, अ, कैटेगरीज में इन्होंने शो किया है या 101 पर्सनल से जिन्होंने एग्जीबिट किया है। सो अराउंड 600 एग्जीबिटर्स थे जिसमें 523 जो थे वो इंडियन थे एंड 78 फॉरेन थे, ठीक है। 523 इंडियन थे and 78 foreign and 14 countries participated in the Aero India 2021, ठीक है। तो टोटल कितनी कंट्रीज थी, 14 कंट्रीज पार्टिसिपेटेड और इंडियन कितने थे 523 एंड फॉरेन कितने थे 78 फॉरेनर्स, ठीक है, ये फॉरेन कंट्रीज जो पार्टिसिपेट किया एग्जीबिटर्स, ठीक है। So next is let's read something about DRDO। DRDO के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन लेते हैं, ठीक है। DRDO is the research and development wing of Ministry of Defence, Government of India, with a vision to empower India with cutting edge defense technologies and a mission to achieve self-reliance, ठीक है, Atmarnirbhar Bharat आ गया इसमें, in critical defense technologies and systems, ठीक है। बेसिकली क्या है ये, इसने न्यू टेक्नोलॉजी बनानी है, कुछ भी मिसाइल्स बना रहे हैं तो DRDO बनाता है, ठीक है। कोई भी रिसर्च करनी है डिफेंस रिलेटेड, ठीक है, या कोई इंटेलिजेंस के कोई इक्विपमेंट बनानी है, ठीक है, तो उसमें ये DRDO इक्विपमेंट्स बनाता है, ठीक है। तो ये कह देते हैं इंडिया का अगर जेम्स बॉन्ड होता तो उसके लिए इक्विपमेंट कौन बना रहा होता, DRDO। तो इसको उस तरीके से हम याद कर लेते हैं, ठीक है। आगे क्या है, while equipping our armed forces with state of the art weapon systems and equipment in accordance with the requirements laid down by the three services। मतलब हम अगर उनको कोई रिक्वायरमेंट देते हैं कि सपोज हमें एक ऑटोमेटिक, अ, राइफल चाहिए, ठीक है, एक ऑटोमेटिक हमें, अ, गन चाहिए, ठीक है, उसके हमें लेंथ और वेट हमने उसको बता दिया कि हमें इस वेट के अंदर चाहिए बिकॉज सोल्जर्स ने कैरी करना होता है। तो ये क्या करेंगे, ये अपनी रिसर्च करेंगे उसके ऊपर, ठीक है, फिर ये हमें हमारी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से एक चीज़ बना के देंगे, ठीक है। तो कुछ भी जैसे हमें अगर टैक्टिकल ऑपरेशंस करने होते हैं या सर्जिकल स्ट्राइक्स फॉर एग्जांपल, इनको, अ, जो सोल्जर्स बताते हैं कि हमें ऐसी ऐसी चीज़ें चाहिए, ठीक है, वो आगे पुट ऑन होती हैं, ठीक है, तो ये लोग उसको रिसर्च करके वो चीज़ बनाते हैं। That is the function of DRDO।
ठीक है। एंड इनका क्या रहता है, ये बालस्य मूलम विज्ञानम, ठीक है। तो इसका जो अटैच इनके साथ एक टैगलाइन है वो है बलस्य मूलम विज्ञानम, ठीक है। The source of strength is science, drive the nation in peace and war, ठीक है। तो इनका ये है जो मेन है, ये आप याद कर लेना, कई बार पूछ लेते हैं is related to which organisation, तो आप DRDO याद कर लेना इसके साथ, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, who is the head of it? Doctor G Satish Reddy. He is the chief of DRDO, Doctor G Satish Reddy, he is the chief of DRDO. और DRDO के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? It is DRDO Bhavan, New Delhi. तो इनके हेडक्वार्टर्स हैं DRDO भवन न्यू दिल्ली, और इनके जो हेड हैं वो है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, ठीक है। नेम इज इंपॉर्टेंट, तो इसको आप याद कर लेना, ठीक है। हेडक्वार्टर्स भी कई बार पूछ लेते हैं, तो it is in New Delhi. Obviously centre की चीज है तो न्यू दिल्ली में ही हेडक्वार्टर्स होंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, DRDO was formed in 1958 from the amalgamation of, मतलब जोड़ के, ठीक है, the then already functioning Technical Development Establishment of the Indian Army TDE, जिसे हम कहते हैं, and the Directorate of Technical Development and Production DTDP, and with the Defence Science Organisation DSO, ठीक है। इनको सबको जोड़ के इन्होंने DRDO बना दिया, मतलब जो ये सारे अलग-अलग फंक्शन कर रहे थे अब सबको कोलैबोरेट कर दिया और अब DRDO का एक नाम दे दिया, ठीक है। इसके बाद DRDO was then a small organisation, जब बनी थी तब छोटी थी, फिर धीरे-धीरे क्या हुआ, धीरे-धीरे इन्होंने रिसर्च की, अपने आप अपनी इस्टेब्लिशमेंट की, और धीरे-धीरे और स्टेट्स में भी इनका जो ऑफिसेज खुले और मतलब रिसर्च ऑफिसेज खुले, ठीक है। इन्होंने और जगह ब्रांचेस बढ़ाई, टेस्टिंग के लिए इनको रेंजेस मिली, तो धीरे-धीरे अब it has become a big number या big organisation as concern to India, ठीक है। इंडिया की एक डिफेंस में बिग ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है DRDO, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज क्या है हमारे पास, Rajnath Singh ji released export compendium of DRDO and other documents, ठीक है। कंपेंडियम क्या होता है, ये एक बार इंफॉर्मेशन होती है किसी भी चीज के बारे में, सो दैट इज कंपेंडियम, ठीक है। तो इसके बारे में देखते हैं ये न्यूज क्या कवर कर रही है। The export compendium consist of a list of defence systems and platforms which can be exported to friendly countries of India. इसका क्या मतलब बना, इसका मतलब ये बना कि हमने एक लिस्ट दे दी कि अगर कोई फ्रेंडली कंट्रीज हमसे कुछ सामान खरीदना चाहती है या हम कुछ एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, इसमें वो वो इक्विपमेंट्स के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्या है, it is aimed at making India a major market in the global defence market, ठीक है। मतलब कि इंडिया के एक सब्सटैंशियल एग्जिस्टिंग हो जाएगी ग्लोबल डिफेंस मार्केट। मतलब अगर कोई देश है जिन्होंने कुछ खरीदना है तो अगर सपोज दस कंट्रीज बेच रही हैं तो इंडिया की भी एक्सटेंडिंग हो जाएगी, India will be amongst the preferred countries to buy such defence systems thing, ठीक है। आगे क्या है, the defence minister also release the revised design development and production of military airborne stores, ठीक है, DDPMAS कहते हैं, ठीक है। Release the revise design development and production of DDPMAS, ठीक है। इनको एक उन्होंने रिवाइज करके कुछ न्यू अपना जो इनपुट्स देके एक रिवाइज DDPMS के बारे में दिया है, ठीक है। DDPMAS क्या है? DDPMAS has been developed by the Centre for Military and Airworthiness and Certification. इसको क्या कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में? सेमिलैक, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the revise DDPMAS gives importance, जो उन्होंने रिवाइज, रिवाइज किया था, जो पिछली स्लाइड में हमने देखा, इंपॉर्टेंस टू Atmarnirbhar Bharat, ठीक है। Atmarnirbhar Bharat हमारा Aero India में भी हाईलाइट हुआ था और अब भी हो रहा है, ठीक है। For attaining self reliance, obviously अगर हम आत्मनिर्भर हैं मतलब हम अपने सारे काम खुद कर सकते हैं, ठीक है। Attaining self reliance and liberal certification procedures, मतलब अगर किसी ने कुछ लेना हो तो इजीली हम उसको ज़्यादा लॉ स्ट्रिंजेंट नहीं करेंगे, लिबरल सर्टिफिकेशन प्रोसीजर्स वगैरह में हम उसको इनकलकेट कर लेंगे, ठीक है। इसके टारगेट्स क्या हैं? To bring down defence equipment import bill by dollar two billion by two thousand twenty two. इसका क्या मतलब है कि हम जो अब बाहर से सामान मंगा रहे हैं वो दो हज़ार, दो हज़ार बाईस तक हमारा कितना लिमिटेड हो जाना चाहिए, टोटल हमारा जो इंपोर्ट है वो दो बिलियन से एक्सीड नहीं करना चाहिए। मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि हम इंडिया में ही प्रोड्यूस करेंगे सो that हमारा जो इंपोर्ट बिल है वो रिड्यूस हो जाए। नेक्स्ट क्या है? To achieve US dollar twenty five billion in defence production and US dollar five billion exports by two thousand twenty five. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हम जो अपने जो हैं अपना डॉलर ट्वेंटी फाइव बिलियन हम अपनी डिफेंस प्रोडक्शन के इक्विपमेंट्स बनाएंगे और उसके बाद डॉलर फाइव बिलियन हम एक्सपोर्ट भी करेंगे। इंपोर्ट कितना कर रहे हैं? डॉलर टू बिलियन, एक्सपोर्ट कितना करेंगे? डॉलर फाइव बिलियन। ईयर क्या है? ईयर इसका टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। कई बार क्वेश्चन आता है कि भी कितना ईयर में इन्होंने करना है या year related dollar five billion by which year, तो वो टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव है and two thousand twenty two is for our imports, ठीक है। तो ये चीजें आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, आगे देखते हैं, द एरो कंपोनेंट सेक्टर, ठीक है, expected to grow to rupees sixty thousand crore by two thousand twenty four. मतलब इनको एक्सपेक्टेड है कि ये वाला सेक्टर इतना ग्रो करेगा, that is why they are investing in it, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, India to spend dollar one thirty billion, ठीक है, on defence modernisation by boosting indigenization, ठीक है। इसका मतलब यह है कि हम अपने पे पैसा खर्चेंगे, हम इंडिया के जो भी प्रोडक्शन है उस पर पैसा खर्चेंगे ताकि हमारी जो इंडिजनाइजेशन है, जो इंडिया में प्रोड्यूस हो रही हैं चीज़ें, उसको एक तरह से इम्पीटस मिले, उसको एक बूस्ट मिले, ठीक है। That is all. Next देखते हैं, नेक्स्ट क्या हमारे पास न्यूज़ है। नेक्स्ट न्यूज़ है the UAE's Hope probe sends home first image of Mars, ठीक है। लास्ट टाइम हमने परसेवरेंस के बारे में किया था जो कि नासा का था, अब हम यूएई के बारे में कर रहे हैं डिटेल में, ठीक है। Let's see क्या कहती है ये न्यूज़ या क्या कवर करती है। The Hope sent images after the spacecraft successfully entered the red planet's orbit, ठीक है। उसकी ऑर्बिट आपको पता है आसपास ऑर्बिट होती है, उसमें एंटर कर गया and it is now revolving around it, ठीक है। Hope was launched on, कब लॉन्च हुआ? Hope was launched on July 19 2020, तो इस डेट को होप लॉन्च हुआ था, ठीक है, तो ये चीज़ है, ठीक है। इसने पहले एक तो इमेजेस भेजी हैं and it was launch on July 19 2020, ठीक है। आगे देखते हैं, the picture captured the largest volcano in the Solar System. इसका नाम क्या है? ओलिम्पस मॉन्स, ठीक है, नाम क्या है? Olympus Mons. The captured the largest volcano in the Solar System, ठीक है। तो इसने वो इमेज भेजी है इसको जो यूएई के Hope probe थी, ठीक है, Hope probe ने जो इमेज भेजी है, ठीक है। आगे क्या है? It reached Mars on Feb 9 2021, तो 9 फेब को ये मार्च पहुँच गया, ठीक है। उसके बाद क्या है? The image was taken on the on tenth Feb 2021 from an altitude of 24,700 kilometre. तो इसका जो जूम था या इन्होंने इतना, अ, मैग्नीफाई कर दिया इमेज को, तो इसने 24,700 किलोमीटर की दूरी से ही ये फोटो खींची है, मतलब बिल्कुल उसके पास जाके नहीं खींची है। तो शायद इसके पास आईफोन से भी अच्छा कैमरा होगा, तो इसने ये चीज़ खींच ली है, ठीक है, फोटो खींच ली है। तो नेक्स्ट देखते हैं इसका क्या है, शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मकतूम, ठीक है, ये यूएई के प्राइम मिनिस्टर हैं और रूलर ऑफ दुबई हैं। तो इनका नाम याद कर लेना, शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मकतूम, ठीक है, ये इनका नाम है। नेक्स्ट क्या है, the mission is design to reveal the secrets of Martian weather. तो किसके बारे में स्टडी करेगा? मार्शियन वेदर के बारे में। बट यूएई क्या चाहती है कि उसके जो यूथ हैं, जो उसके यंग वो हैं, वो भी इनकरेज और इस ट्रेड में एंटर करें, इंस्पिरेशनल टू रीजन्स यूथ, ठीक है। तो ये यूएई चाहती है कि मेरे एक तो मिशन से मार्शियन वेदर पता चले, हमें उसके बारे में रिसर्च हो, और सेकंड चीज क्या है कि एक यूथ के लिए इंस्पिरेशन का भी काम करेंगे। More and more people should get involve in such kind of, uh, trades, ठीक है, इसको उस हिसाब में देखेंगे, ठीक है। Hope बिकेम, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट है, Hope became the first of the three spacecraft to arrive at the red planet in Feb 2021, ठीक है। तो तीन एयरक्राफ्ट रिलीज हुए थे, ठीक है, जो अपने थे, अ, स्पेसक्राफ्ट सॉरी, तो उसमें क्या था, आफ्टर कौन सी कंट्री थी, चाइना एंड द यूएस। तो यूएस के बारे में तो हम पढ़ चुके हैं, चाइना के बारे में हम, अ, प्रेफरेबली हम होपफुली नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। Also launch the mission in July. क्यों जुलाई में, अ, लॉन्च किया? क्योंकि उस टाइम अर्थ और मार्स के बीच में डिस्टेंस मिनिमम था, ठीक है। They took advantage of Earth and Mars being nearest. तो तीन मिशन लॉन्च हुए थे जुलाई में, एक तो यूएस का हो गया, सेकंड एक यूएई का हो गया और थर्ड चाइना का हो गया। तो इन तीनों में से सबसे पहले कौन पहुँचा है? Hope पहुँचा है। तो अगर क्वेश्चन आ जाता है कि इन तीन कंट्रीज में से सबसे पहले किसका पहुँचा था, तो Hope का पहुँचा था। Hope कौन सी कंट्री का है? यूएई का, ठीक है। और जो यूएस का है वो नासा का, जो हमने परसिवरेंस किया था वो है, ठीक है। आगे देखते हैं, the UAE's venture is also time to mark, मतलब इन्होंने एक तरीके से एक, अ, कोलैबोरेट कर लिया या एक तरीके से ये कोरोबोरेशन है इसकी कि fiftieth anniversary of the unification of nation. तो इन्होंने इस चीज़ की खुशी में ये भेजा है of the United of nation seven Emirates. तो इनको यूनिफिकेशन ऑफ सेवन एमिरेट्स जो हुई थी उसके एक तरह से एनिवर्सरी या उसको मार्क करने के लिए इन्होंने Hope जो मिशन है एक तरह से वर्ल्ड को मैसेज दिया है कि U is involve into science and tech also, ठीक है। सेकंड अगली चीज़ क्या कह रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, चाइना's प्रोब। चाइना के प्रोब का नाम क्या है जो जा रहा, जो Mars की तरफ ट्रैवल किया है, तियानवान वन, ठीक है। तो ये है इसका तियानवान वन, इसका नाम है, ठीक है। और स्पेस एजेंसी का क्या नाम है? चाइना की स्पेस एजेंसी का नाम है चाइनाज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। तो ये चाइना की स्पेस एजेंसी का नाम है और जो चाइना का probe है उसका नाम है तियानवान वन, ठीक है। तो हमारे पास तीनों नाम हो गए, यूएई का हमने, यूएई का हमने Hope कर लिया, चाइना का हमने तियानवान वन कर लिया, और जो यूएस के नासा का है वो है परसिवरेंस, ठीक है। तो उसका नाम भी हमने कर लिया। तो हमारे पास तीनों के नाम हैं, ठीक है। और इसके साथ ही हम अपनी नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है हमारी? ओके, थोड़ा सा एक रह गया था। Hope will orbit the red planet for at least one Martian year और 687 डेज, ठीक है। वन मार्शियन ईयर या फिर 687 डेज, ठीक है। Using the three scientific instrument to monitor Martian atmosphere. तो बेसिकली अब अगर मार्शियन वेदर के बारे में पढ़ेगा तो मार्शियन एटमॉस्फेयर को तो स्टडी करना ही पड़ेगा। तो that is how it is related to the Martian, the Hope probe, ठीक है। अगला देखते हैं, Israel US commence work to develop Arrow four air defence missiles, ठीक है। तो एरो फोर डिफेंस के लिए इन्होंने यूएस और Israel ने अपने आप को कोलैबोरेट किया है, ठीक है। इसमें क्या है, एरो फोर मिसाइल्स क्या है? Arrow four missiles shield will be an advanced version of the existing Arrow two and Arrow three, ठीक है। तो एरो टू और एरो टू, थ्री तो पहले ही बन रही है, अब इन्होंने एरो फोर बनाई है, ठीक है। आगे क्या है? आगे है in Feb 2021 Israel missile defence organisation, क्या नाम है ऑर्गेनाइजेशन का, इनकी DRDO क्या है, इसको ऐसे कह देते हैं, इनकी DRDO का है Israel missile defence organisation and US की क्या है, United States missile defence agency, ठीक है। इन्होंने कमेंस्ड वर्क ऑन, मतलब वर्क शुरू किया था development of Arrow four anti ballistic missile, anti ballistic missile आगे जाके हम पढ़ेंगे व्हाट इज बैलिस्टिक मिसाइल, ठीक है, which will be part of Israel's multi layered ballistic missile shield. तो एरो फोर किसके लिए बन रही है? ये बन रही है Israel के लिए, और कोलैबोरेशन किसके साथ है? यूएस के साथ है। आगे देखते हैं, missile defence shield is a system weapon और technology which is used for detecting, tracking, ठीक है, intercepting and destroying incoming attack missile, ठीक है। तो अगर कोई भी कंट्री की तरफ या कोई भी कंट्री के किसी असेट की तरफ कोई मिसाइल आ रही है तो इसको इंटरसेप्ट करके उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, सो that target पे नुकसान ना हो, ठीक है। And other in the atmosphere and in space, तो मतलब कोई अगर एटमॉस्फेयर से या स्पेस से भी किसी ने कोई मिसाइल शूट किया तो उसको इंटरसेप्ट कर लेगा ट्रैक करके एंड उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। आगे क्या है, बोइंग, ठीक है, बोइंग के बारे में हम सबको पता है, जहाज बनाती है, and American aerospace and defence company and Elbit Systems, तो इनकी क्या है, एल्बिट सिस्टम Israel की और बोइंग यूएस की है, will be part of their aero defence project, ठीक है। तो इनके इनपुट्स भी इसमें होंगे। Israel एरोस्पेस इंडस्ट्रीज आईएआई, ठीक है, Israel aerospace industries will be the main contractor for the development and production, ठीक है। तो मेन कॉन्ट्रैक्टर कौन है इसमें?
I A I, Israel Aerospace Industries. तो ये प्रोडक्शन का मेन इसमें कॉन्ट्रैक्टर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Israel is one of the four countries, ठीक है, टोटल कितनी है, चार कंट्रीज, ठीक है, to have successfully developed an anti ballistic missile system after the USA, Russia and India. तो इंडिया का भी हमारे लिए प्राउडली बात है कि इंडिया के पास भी एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं और जो Israel है it has come into the club of anti ballistic missile system. तो टोटल कितनी, फोर कंट्रीज हैं। नंबर वन ठीक है USA, Russia, India and now Israel is also there, ठीक है। So that is it. Next देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। Next is what is ballistic missile. पहले हम पढ़ते हैं बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है, ठीक है। Ballistic missile is a rocket propelled self-guided strategic weapon system that follows a ballistic trajectory to deliver a payload from its launch site a predetermined target, ठीक है। तो अगर हमने एक टारगेट और इनको फिक्स कर दिया, ठीक है, तो ये मिसाइल क्या करेगी, अगर वो टारगेट थोड़ा सा मूव भी होता है तो ये क्या करेगी, उसको फॉलो करके उसको डिस्ट्रॉय करेगी, ठीक है। Ballistic missiles can carry conventional high explosive, ठीक है, जो अपने हाई एक्सप्लोजिव कैरी कर सकती है, as well as chemical and nuclear जो वेपन्स हैं ये वो कैरी कर, कर सकती है, ठीक है। They can be launch from aircraft, कहाँ से लॉन्च कर सकते हैं, कई जो मिसाइल्स होते हैं वो land to air, surface to air, surface to surface, ठीक है, एयर टू सरफेस ऐसे होती हैं। तो it can be launch from anywhere from aircraft, ships and submarine. पानी के नीचे से भी ये मिसाइल लॉन्च कर सकते हैं। In addition to launch base silos and mobile platforms. Mobile platforms क्या हो गए, किसी व्हीकल पे या किसी ट्रक पे हमने इसको लोड करके इसको फायर कर दिया। So that is what is ballistic missiles are, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है इसमें, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है हमारी फिफ्थ न्यूज क्या है आज की, the info about Indian ballistic missile defence programme, ठीक है। इसके बारे में क्या, इंडिया की जो हमारी जो है बैलिस्टिक मिसाइल है उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है वो आपको बता रहे हैं, ठीक है। हमारी भी multi layered ballistic missile defence system है, is to protect India from ballistic missile attacks. तो हमारे पास भी मल्टी लेयर्ड ही है जैसे Israel का है, ठीक है, या आ, इंडिया जैसा ही Israel का है, हम उनका भी कॉपी करें क्योंकि हमने पहले बनाया तो हमारा, उन्होंने हमारे जैसा बनाया है, ठीक है। It is capable of intercepting an incoming missile launch from a range of 5000 kilometres. तो अगर ये 5000 किलोमीटर से भी दूर से लॉन्च की गई है तो इंडिया का जो लेयर है, ये इंडिया का जो बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है, इनकी जो प्रोटेक्शन है ये उसको इंटरसेप्ट करके डिस्ट्रॉय कर देगी, ठीक है। It is a two tiered system consisting of two land and sea based interceptor missiles, namely हमारे क्या नाम है बैलिस्टिक का, पृथ्वी एयर डिफेंस PAD या पैड कैलो missile for high altitude interception and AAD air advanced air defence missile for lower altitude interception. मतलब अगर तो हमें उसको निचले अल्टीट्यूड में, निचली हाइट पे उसको डिस्ट्रॉय करना है फिर तो ये वाला है एडवांस्ड एयर डिफेंस, और अगर हम उसको हाइट पे ही या बहुत हाइट से अगर वो आ रही है उधर डिस्ट्रॉय करना है तो हमारे पास कौन सी है, पृथ्वी, ठीक है। तो नेम्स इंपॉर्टेंट है, ये नेम्स एक बार ही आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आगे क्या है, India's Ballistic Missile Defence Programme is awaiting approval from Government of India developed by Indian Air Force and DRDO. ठीक है, तो एक इनकी अप्रूवल मिल जाए यूज के लिए या इनको इनकलकेट करने के लिए, and it is developed by DRDO and Indian Air Force. ठीक है जी, आगे अगली न्यूज देखते हैं बच्चे। Kerala's first human milk launched in Ernakulam. ठीक है, तो एक इन्होंने एक बैंक बना दिया ह्यूमन मिल्क का कि कई बारी जो बच्चे पैदा होते हैं उनकी मदर्स कई बारी मिल्क नहीं दे सकती हैं या नहीं आ, उनकी मिल्क प्रोडक्शन होती है, कईयों की मदर मर जाती हैं, उनके लिए इन्होंने एक क्या किया है, एक ह्यूमन मिल्क का बैंक बना दिया है। अगर किसी को ज़रूरत है तो वह यहाँ से एक ह्यूमन मिल्क लेके जा सकता है। तो इसके बारे में हम मोर न्यूज़ देखते हैं। What is more in this. Kerala's health minister, ठीक है, the name is important then because he is the one who is behind it. Kerala's health minister K K Shailaja inaugurated the state's first human milk bank. ठीक है, इसका नाम क्या दिया गया है? इसका नाम है नेक्टर ऑफ लाइफ। ठीक है, इसका नाम है nectar of life. So this is the name of the bank जो हमने जो हमारा ह्यूमन मिल्क मिल्क जो है उसको अपने पास रखेगा, नेक्टर ऑफ लाइफ। ठीक है, मिनिस्टर का क्या नाम है? के के शैलजा। ठीक है, आगे milk can be stored for six months. ठीक है, तो छह महीने तक एक बार ये मिल्क है इसको स्टोर कर सकते हैं, उसके बाद इसकी शेल्फ लाइफ खत्म हो जाएगी। ठीक है, the facility will ensure breast milk for newborns who can not be breast fed by their own mothers who might be diseased, unwell और unable to produce sufficient milk. तो जैसे पहले ही बताया कि किसी की अगर बेबी होते ही मदर की डेथ हो जाती है या मदर मिल्क नहीं दे सकती है तो उनके लिए ये बहुत बेनिफिशियल रहेगा। ठीक है ना, उसमें ह्यूमन मिल्क में जो विटामिन और बाकी जो एसेंशियल जो हमारे लिए ग्रोथ के लिए न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सब प्रेजेंट होते हैं, तो वो एक्सटर्नल सोर्सेज से नहीं कंप्लीट हो सकते, तो इसीलिए ह्यूमन मिल्क इज इंपॉर्टेंट। ठीक है, आगे क्या है, in the beginning the milk will be provided free of cost to only those babies who are admitted into the neonatal intensive care unit. मतलब नए जो बच्चे हैं उनको फ्री में मिल्क दिया जाएगा, जो बिल्कुल पैदा हुए जो बच्चे हैं। ठीक है, those who are admitted into the neonatal intensive care unit of the hospital. ठीक है, जो इंटेंसिव केयर यूनिट जिसको हम आईसीयू कहते हैं और बच्चों के लिए नियोनेटल हो गया, तो अगर वो वहां पे एडमिट होंगे तो उनको free of cost milk provide किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट एक न्यूज देखते हैं हमारी साइंस & टेक के रिलेटेड है, स्पेस के रिलेटेड है। Super highway to travel through solar system. ठीक है, super highway to travel through solar system, इसमें क्या है, researchers have discovered a super highway network that can help travel through the solar system at a extremely fast speed. ठीक है, इनको एक रास्ता मिल गया है जिससे ये solar system extremely fast speed पे ट्रेवल कर सकते हैं। ठीक है, इसमें क्या है, such route can help comets and asteroids to travel from Jupiter to Neptune at distance under a decade. तो इनको पहले कई सौ साल लग जाते हैं, कोई, कोई भी चीज़ अगर ट्रैवल कर रही हो इतने डिस्टेंस को, तो अब अंडर अ डेकेड मतलब आप ये मत सोचना कि दस साल लग गए, तो दस साल इनके हिसाब से कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो अंडर अ डेकेड ही ये ट्रैवल कर सकते हैं इतना डिस्टेंस। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो न्यूज़ है हमारे पास, Uttar Pradesh became the first state in the country to table a paperless budget. ठीक है, तो फर्स्ट कंट्री कौन, फर्स्ट स्टेट कौन सी है जिसने एक Paperless Budget दिया है? That is Uttar Pradesh. ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट है हमारी इंफॉर्मेशन करंट अफेयर्स के रिगार्डिंग। ठीक है, इसमें क्या है, UP's finance minister doctor Sudesh Khanna, किन्होंने किया इसको present? UP's finance minister doctor Sudesh Khanna. ठीक है, name is important then. It is the fifth budget of the CM Yogi. ठीक है, तो योगी आदित्यनाथ जी का ये फिफ्थ बजट है। ठीक है, इसमें क्या है, all members of the state legislative assembly, जितने भी मेंबर्स थे उनको आईपैड प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, सबको कोई उन्होंने पेपर नहीं दिया, उन्होंने सबको आईपैड्स दिए हैं। ठीक है, तो दैट इज इट। आगे देखते हैं, ठीक है, इसके बारे में यही था। आगे देखते हैं नेक्स्ट न्यूज क्या हमारे पास। India's first digital university is inaugurated at Mangalapuram, Kerala. ठीक है, फर्स्ट digital university, अगेन एक क्वेश्चन आ सकता है कि where has been it inaugurated, तो it has inaugurate it has been inaugurated at Mangalapuram, Kerala. So name is important also. ठीक है, आगे देखते हैं। The Kerala's governor Arif Mohammad Khan. ठीक है, आरिफ मोहम्मद खान कहाँ है, ये क्या कहाँ के गवर्नर है? ये Kerala के गवर्नर हैं। ठीक है, on February 20, 2001 inaugurated India's first digital university named. ठीक है, यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? Kerala University of Digital Sciences Innovation and Technology. तो इसको इन शॉर्ट क्या कह रहे हैं हम? कुडसिट। ठीक है, तो इन शॉर्ट यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? कुडसिट। तो के से याद रख लेना Kerala, और Mangalapuram याद कर लेना Mangalapuram. ठीक है जी, तो नेक्स्ट इसका देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, Kerala सीएम। ठीक है, एक सीएम कौन है Kerala के? पिनराई विजयन। ठीक है, ये भी नेम भी इंपॉर्टेंट है। प्रिजाइडेड ओवर द फंक्शन, ठीक है, ये भी प्रेजेंट थे वहां पे। ठीक है, एंड एक और इंफॉर्मेशन शायद आपको पता हो या ना, ना पता हो, the governor of the state is the de facto chancellor of the university. ठीक है, तो जो गवर्नर ऑफ द स्टेट है उनके जो अगर यूनिवर्सिटी का चांसलर कुडसिट का पूछा जाए कौन है, तो he is Arif Mohammad Khan, the governor of the Kerala. ठीक है, so he is the chancellor of the university. ठीक है, नॉर्मली भी चांसलर स्टेट का, यूनिवर्सिटीज का स्टेट का गवर्नर ही होता है। ठीक है, कुछ फैक्ट्स अबाउट Kerala जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, it is the first state to be declared as complete digital state. ठीक है, ये फर्स्ट स्टेट है जिसको हम कंप्लीटली डिजिटल स्टेट डिक्लेयर कर चुके हैं। ठीक है, Kochi earlier known as Cochin is popularly known as queen of the Arabian Sea. तो कई बार अगर क्वेश्चन आपसे ये पूछ लेते हैं कि which place is known as queen of the Arabian Sea, तो आप उसको कहना है Cochin. Cochin is the right answer and is also called the gateway of Kerala. तो कोचीन के दो नाम हैं, queen of the Arabian Sea and second क्या है, गेटवे ऑफ Kerala. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
ठीक है, आगे देखते हैं। It is believed to be the oldest, ठीक है, believed to be the oldest form of martial, martial art, ठीक है, कौन सा है? कलेरिया पट्टू, ठीक है, इसका नाम याद कर लीजिए, Kerala का है कलारिया पट्टू, कलीरिपा यट्टू, ठीक है, पता नहीं अब इसकी प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी ऐसी है, ठीक है। Gets its name from ललारी और स्कूल एंड पयट्टू मीन्स प्रैक्टिस, तो ठीक है, तो आप मार्शल आर्ट का नाम याद कर लीजिएगा। एंड स्टेट एसोसिएटेड कौन सी है इसके साथ? Kerala, ठीक है। कोची इज, ठीक है, कोची के बारे में एक इंफॉर्मेशन और है, is world's first airport completely powered by solar energy. तो ये क्वेश्चन आ भी चुका है कि completely powered by solar energy कौन सा फर्स्ट एयरपोर्ट है, तो आंसर इज कोची, ठीक है। आगे क्या है, इसकी कितनी राज्यसभा सीट्स हैं Kerala की? Kerala has 9 Rajya Sabha seats and Lok Sabha seats कितनी है इनके पास? लोकसभा सीट्स हैं 19, ठीक है। So that was the information related to Kerala, ठीक है friends. So that is all for the day and हम आपको अपनी सीरीज कंटिन्यू करते हुए नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। Thanks for being with us, thank you, thank you.